पिछले 24 घंटे दिल्ली की आम आदमी पार्टी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहे। पहले केंद्र सरकार की तरफ से एलजी को ज्यादा शक्तियां और नवाज दी गई और उसके बाद एमसीडी के स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव में आम आदमी पार्टी को दूसरा बड़ा झटका लगा। 12 जोन में ये चुनाव हुए और 12 जोन में से 7 सीटों पर बीजेपी के कैंडिडेट जीतने में कामयाब रहे, जबकि 5 सीटों पर ही आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जीत सके। स्टैंडिंग कमेटी में बीजेपी का मजबूत होना कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि लंबे वक्त के बाद एमसीडी पर कब्जा किया था आम आदमी पार्टी ने और अब उसकी भी जो मेन पावर होंगी, जो मेन शक्तियां होंगी, वो स्टैंडिंग कमेटी के पास ही जो होती हैं, उसमें बीजेपी के 7 उम्मीदवार जीत कर आए हैं और 2 उम्मीदवार चुने गए हैं। तो उसकी जो क्षमता है वो कुल सदस्यों की संख्या 9 हो गई, जबकि आम आदमी पार्टी के 5 सदस्य चुनकर आए हैं और 3 सदस्यों को हाउस से निर्वाचित करवाने में वो सफल रही। एमसीडी के भीतर ये शक्ति प्रदर्शन दिल्ली के शासन के लिए बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि स्टैंडिंग कमेटी नीतियों को मंजूरी देने और शहर के अन्य संचालन को देखने के लिए जिम्मेदार है। बीजेपी के प्रभाव से आम आदमी पार्टी के लिए अब मुश्किलें पैदा हो सकती हैं, जहां पार्टी ने कई सालों के बाद नगर निगम पर कब्जा किया था और पार्टी अपना मेयर नियुक्त करने में कामयाब हुई थी। बीजेपी के लिए जीत ये इसलिए भी अहम हो जाती है क्योंकि इससे पार्टी को नगर निगम में और ज्यादा ताकत मिली। नगर निगम में प्रशासनिक मामलों की जिम्मेदारी अहम मानी जाती है, जिसके हाथों में वित्तीय मामले भी होते हैं। इसका मतलब है कि निगम के फंड मैनेजमेंट अब बीजेपी के हाथ में होंगे। ये बहुत बड़ी चीज है, निगम के फंड अब बीजेपी के हाथ में होंगे। आम आदमी पार्टी की नई रणनीति अब क्या होगी वो देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही इससे पहले 12 घंटे पहले, मतलब कल यानी कि 3 तारीख को, 3 अगस्त को केंद्र सरकार की तरफ से एलजी को और ज्यादा दिल्ली में शक्तियां दे दी गई। एलजी को क्या शक्तियां दी गई वो भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप सुनिए नवनिर्वाचित सदस्य एमसीडी की स्टैंडिंग कमेटी की अंजू देवी को।
नेतृत्व को और सुबह से ही हमारे भाजपा से हमारे सांसद जी सुबह आठ बजे से और लास्ट तक यहाँ पर हमारे साथ बने हुए हैं। मैं भारतीय जनता पार्टी शीर्ष नेतृत्व को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, अपने जोन के सभी काउंसलर्स को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। और इसी के साथ अब जो स्टैंडिंग कमेटी बनकर जा रही है तो दो साल से जो काउंसलर्स अपनी समस्याओं को लेकर फंड के लिए जगह जगह भटकते रहते हैं और दिल्ली देहात से नरेला जोन सबसे ग्रामीण क्षेत्र है, तो हम अपनी समस्याओं को ज्यादा से ज्यादा स्टैंडिंग कमेटी में उठा पाएंगे और स्टैंडिंग कमेटी के जरिए, फंड के जरिए हम अपने दिल्ली देहात का विकास कर पाएंगे।
वहीं अगर बात करें दिल्ली एलजी की, तो दिल्ली एलजी को अब किसी भी प्राधिकरण, बोर्ड और आयोग गठित करने का पूरा अधिकार दे दिया गया। इसके साथ ही एलजी इन निकायों के सदस्यों की भी नियुक्ति कर सकते हैं, जिसे लेकर आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच दिल्ली में एक बार फिर से तकरार की जो गहराइयां हैं वो और ज्यादा खाई तकरार की बढ़ गई है। इससे पहले ये अधिकार राष्ट्रपति के पास हुआ करते थे, लेकिन अब गृह मंत्रालय के जरिए राष्ट्रपति द्वारा मंजूरी दी जाती है। अब उपराज्यपाल राष्ट्रपति की अनुमति के बिना सीधे नियुक्ति कर सकते हैं। पिछली व्यवस्था जो थी दिल्ली में, दिल्ली सरकार उसके अधिकारियों की वैधानिक निकायों के गठन और कामकाज से में ज्यादा भूमिका हुआ करती थी। मतलब अब सीधा सीधा आप ये समझ लीजिए कि अब दिल्ली के राज्यपाल जो पहले से ही ताकतवर हैं, दिल्ली में आम आदमी पार्टी और उपराज्यपाल के बीच की तनातनी किस तरीके से आपस में ठनी रहती है वो किसी से गवारा नहीं है। लेकिन अब केंद्र सरकार के द्वारा कुछ संशोधन करके दिल्ली के राज्यपाल को और ज्यादा शक्तियां दे दी गई है, जिससे एक बार फिर दोनों के बीच टकराव बढ़ना लाजमी है। दूसरी तरफ एमसीडी में भी ताकत बढ़ा ली है। एमसीडी में ताकत बढ़ाना एक तरीके से इशारा भी है, क्योंकि 2025 में विधानसभा चुनाव दिल्ली में होना है और लगातार केजरीवाल सरकार के खिलाफ दिल्ली में एंटी इनकम्बेंसी बढ़ती जा रही है, जो अब दिखने भी लगा है। जनता भी लगातार अरविंद केजरीवाल की खिलाफत कर रही है और ये इन चुनावों में भी दिखाई दिया। तो अब देखना होगा कि स्टैंडिंग कमेटी में एमसीडी का काम कैसे चलता है, क्योंकि बीजेपी अब ज्यादा ताकतवर मैनेजमेंट में हो गई है। वहीं 2025 का विधानसभा चुनाव के लिए अब आम आदमी पार्टी क्या कुछ रणनीति बनाती है। बाकी इस पूरी खबर पर क्या कुछ आपकी राय कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।